नमस्कार दोस्तों, कुछ दिनों से सोनु निगम जी जो है, वो कैमपेण चला रहे है, T-Series और भूशन कुमार जी के प्रति, तो इस सिलसिले में मैं ये बोलना चाहते हूं, कि T-Series ने आज तक हजारों कलाकारों को ब्रेक दिया है, जो कि आउटसाइडर्स हैं, तो इंडस को चांस दिया, उसमें से चार लोग, नेहा ककर, रकुल प्रीत सिंग, हिमांच कोली और कंपोजर आर को आज बड़े हो चुके हैं, और सोनु निगम जी से, मैं ये पूछना चाहूंगी, कि वो बोल रहे हैं कि इंडस्ट्री में टालेंट को सही दिशा नी मिलती, तो कि सोनु जी हमारी मदद कर दीजिए, मेरे बेटे की मदद कर दीजिए, मेरी बच्ची की मदद कर दीजिए, हमें मिलवा दीजिए, टी सीरीज में हमें चांस दिलवा दीजिए, आप तो आज तक टी सीरीज में हैं कि इसको चांस दे दो, इसको बहुत बड़ा टालेंट है इसको आप चांस दीजे, आपने तो कभी किसी को चांस दिलवाने की बात नहीं की, आपने ना ही कोई टालेंट आज तक इंडस्ट्री में इंप्रोड्यूस किया, तो एक बात मैं आपको बता दू, सोनु निगम जी, कि सोशल मीडिया पे, क्यामरी के पीछे छुटके बोना बहुत असान है, पर आपने खुद ग्राउंड लेवल पे, कितने टालेंट को आगे बढ़ाया, किसी को में नहीं, अपने सिवा, अपने आपको छोड़के, आपने किसी भी टालेंट को इंडस्ट्री में चांस नहीं दिया, और आज हम पर ब्लेम कर रहे हैं, कि हम लोगों देना नहीं है, फिर भी हम उनको नए टालेंट को भून रहे हैं, और उनको चांस दे रहे हैं, दूसरी बात जो आपने बोली, अपने वीडियो में, वो आपने ये बोली कि भूशन जी आपके पास आए, और उन्होंने आप से कहा, कि भाई, प्लीज मुझे बाला साब ठा से मिलवा देजे, प्लीज मुझे सहारा श्री से मिलवा देजे, मैं आप सबको ये बताना चाहती हूं, कि सोनु निगम जी खुद पांच रुपए में दिल्ली की राम लीला में गाना गाते थे, वहां से इनको स्कॉट किया गुलशन कुमार जी में, उन्होंने इनका टाल आप से ये बात कहीं गई कि नहीं कहीं गई कि आपको बहुत बड़ा कलाकार बनाएंगे कहीं गई और गुलशन जी ने आपके इतनी आर्बंस की इतनी फिल्म्स की आपको इतना इतना उच्छे मुटाम पे पुंचा रहा है पर आपने क्या थे यह अभी बता कि उससे पहल तो तुम मुझे क्या बता रहे कि सौनुनिकम जी शामें लाए भी आप लोग नहीं थे तब इनको दिली से मंभाय लाए थे में बुल्सन जी के साथ ही उस्टे में था बुल संची में अब लाते थे इस उनके पास भाई से छोड़ी में शकुति होती है उस भी आते थे हम तो हम ने हमारे ओफीस में ऑचीना भी था हम लेकते बैठे रहों, यह किना पीश और इस लिए तर एक पिर साभ ने कम कर आदे तो यह कुछ करना है, बुछ लेक्ष बाद साभ ने ही वेन अधावशने उसको भी या कंद आजब में वेन एक एपन प्राद इता है, सब जानते होंगे यह हमारे घर के कुक है और 88 से हमारे घर में अब मैं यह बताना चाहते हूं कि 1998 में जब टी सीरीज की पैमली के साथ यह हादसा हुआ था और गुल्शं कुमार जी को खतम कर दिया गया था तब सोनो निगम जी ने क्या किया तो सुनो निगम ने सोचा कि अब तो T-Series का क्या होगा T-Series का तो कोई करता धरता है नि ननो यानि की गुशन कुमार जो कि गुल्शं कुमार जी के बेटे है वो तो सिरफ 18 साल के है उनको तो कुछ आता दो दोता है नि वो तो खुदी मेरे पास आ के हैल्प कर रहे हैं मांग रहे है कि भाई मुझे इ वो नहीं थी कोई भी इनको थाइंफुलनेस नहीं थी कि T-Series ने मुझे इतना आगे बढ़ाया आज T-Series फैमली में इतनी बड़ी प्रॉब्लम आई है तो मैं इनके साथ खड़ा रहा हूं मैं भूशन की help करूं और उसको मिलवाओं लोगों से रादर ये तो कुछ दूसरी मादद मांगी कि भाई प्लीज मेरे लिए दिवाना अल्बम कर दे कि ये तो भई पूरी तरह से एसान फरामोशों के दूसरी कंपनी में चले गए और इनों ने आटिटूड दिखाया कि वो मेरे सामने हाई मुझसे मादद मांगे और मदद इनों ने करीबी और उसका भी इनोंने दिवाना अल्बम करी ठीक है फिर उसके बार इनोंने जो वीडियो में दूसरी बात करी वो यह कही है कि भूशन जी ने इनसे मदद मांगी कि भाई मुझे अब्बू सलीन से बचाने अब मैं आपसे यह पूछना चाते हुए अब्बू सलीन से बचाने के लिए भ अब भी तो वो उनके पास मदद मांगने आए और इनोंने खुद अपने वीडियो में बोला है कि वो उनके पास मदद मांगने आए मतलब भूछन जी मीटू रेपिस्ट है लेकिन ये बात माफिया ने दबाने अब मैं आपको यह बताना चाहतू सोनो जी कि मीटू एक बहुत अच्छी मूवमेंट जो स्टार्ट की गई इसलिए ताकि इस साइटी में जो ऐसे लोग है जो बुरे लोग है उनका सपाया हो स पर इस मूवमेंट का बहुत सारी ऐसे लोगों ने फायदा उठाया पैसे इंचने के लिए ब्लाक मेल करने के लिए किसी को किसी से वेंजन्स है तो किसी लड़की के कंधे पे बंदूख रख के चलाने के लिए और ऐसे हमें बहुत सारी ब्लाक मेलिंग कॉल्स आई मीटू के टाइम पर उस टाइम पर हमने सिरक पुलिस की सपोर्ट ली पुलिस की है ली और पुलिस ने तहकी काती और पुलिस ने ये क्लियर कर लिया कि यह तो सीधा-सीधा ब्याक्मिलिंग का केस है और पुलिस हमने पूछा कि क्या आपको कुछ करना है कुछ मानहानी का दावा करन लेकिन उसका ऐसे बहुत ज़री cases आया हमारे पास और उसका पाइदा आप जैसे लोग उठाते और कई लड़कियों ने अड्मिट भी किया कि कई लोगों ने जो सच्छी दुश्मन है इंडस्ट्री में उन्होंने वो पीछे थे इस मिली भगत के लेकिन देखी आप आज भी प्रूफ के साथ कीजिए बिना प्रूफ के मतलब ही नहीं है और कोई भी अगर बिना प्रूफ की कोई इल्जाम लगाता है क्योंकि जब से आपने ही अपना वीडियो ओन किया तब से बापस हमारे पास ब्लाक मेलिंग कॉल सुरू हो गए बापस कही लड़किया उट गई है कि हमें तो सोनु निगम जी से इंस्पिरेशन मिल गई हमें आप पर आप हमें काम दो या दो हमें आप पैसा दो नहीं तो हमें आप हम आप पर लिकर देंगे सिरफ इस लड़किया ही जो बहुत सारे सिंगल और खड़े हूं है वो कर रहे हैं वो इसे ब्लाक मिल कर रहे हैं मुझे ये वीडियो बिल्कुल भी नहीं बनाना था सोनु निगम जी और भूशन जी ने तो मुझे स्पेशली बोला था कि हमें चुप रहे हमें हमें चुप का चुप चुपी साथे रखनी है लेकित आपने अभी भी अपनी क्यांपन बंद भी आज भी हम कोशिच करते हैं T-Series से कि 80% लोग ना 100% लोगों को चांस दी पर कहीं बा कोई भी शुरू हो चाहता कोई भी किसी पर भी आरोत लगा सकता है तो ऐसा महाल है और आप ने जब अपना वीडियो ओन किया तो मैं आपको बता दू कि मेरे साथ क्या हो है मेरे हल्बेंट के अगेंस डेथ त्रेट्स, सोशल मेलिया पर डेथ त्रेट्स, मेरे लिए रेप कि अगर्ष को अभी भी कथा कर रहे हैं और उनको एक गट बननत बना रहे हैं और उनको बहका बहकाकर जिनको काम नहीं मिल रहे हैं for whatever reasons, उनको काम इस बाद में लगा रहे हैं इस पब्लिसिटी लेने के ये मुद्दे में लगा रहे हैं कि आपके साथ मिल जाएं और T-Series क को हम कैसे खतम करते बुशन कुमार को हम कैसे खतम करते एक बाद मैं आपसे कहना चाहूंदी सोनु निकम जी आप किस टाइपी हैं यह तो आपकी बीवी ने क्लियर कर दिया था उन्होंने खुद आपको याद आपकी बीवी ने खुद आप पे इल्जाम लगाएं प्रीज य सबढ़ करों बनाओ ना बनाओ यह सचाही लाओं की नहीं लाओं फिर मुझे फाइनली घीता से मुझे मेरा अंसर में जब अर्जुन भगवान कृष्ण से पूछते हैं कि मुझे यह यूद नहीं लड़ना है यह यूद लड़कि किसका पाहिना होगा तो भगवान कृष सहकतार में लोग तुमारे लिवाय करेंगे और तुमारे धुश्मन हर तरह की कट्टूब चन बोल कर तुमारा एक काम नहीं है, जैसे कि मैंने बोला मुझे रेप-ठेट्स और है क्योंकि otherwise रन भूमी ओपन है किसी को में publicity के लिए रन भूमी में आना है यूद ओन है दोस्तो जैसा कि आपको बता है कि मेरा नाम है नेरेंदर शर्मा अब मेरा नाम है पूजा सर्मा ये मेरी वाइप है दोस्तो आपने आज सक हमारे चैनल यानि कि वाइरल उन जंक्शन को बहुत सारा प्यार दिया है और मुझे उमीड है कि आप हमारे ने चैनल मैडम आगे बताईए तेस्टी को भी उसी तरह से प्यार देते आएंगे जिस तरह से अभी तक आपने वाइरल उन जंक्शन को प्यार दिया है दोस्तो हम अपने इस चैनल में आपको तरह तरह के वेंजन मदा कर बताएंगे और उसके साथ बताएंगे कि कैसे आप अपने घर में बहुत ही आसानी से टेस्टी और हिल्ली फूड बना सकते हैं तो दोस्तो आप लोगों से मेरा निवेदन है यानि कि हम दोनों का निवेदन है कि आप हमारे इस नए चैनल को वैसा ही प्यार और विश्वास दे जो कि आज तक आपने वायरल लिव जन्चन को दिया है दोस्तों हमारे इस चैनल का नाम है टेशी कटोरी और उसका लिंक हम लोगने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा